भारत की आर्थिक राजधानी मुंबई शहर का Siddhi vinayak mandir भारत ही नहीं बल्कि विदेशों में भी काफ़ी प्रसिद्ध है। गणपति बप्पा के दर्शन के लिए यहाँ भारी संख्या में देश विदेश से श्रद्धालु और सैलानी आते हैं और गणेश उत्सव के दिन यहाँ बप्पा के दर्शन के लिए श्रद्धालुओं की भीड़ दोगुनी हो जाती है। बप्पा के इस भव्य मूर्ति के दर्शन के साथ इस मंदिर से जुड़ी कई दिलचस्प बातें हैं जिसके बारे में कम लोग जानते हैं। आइए दोस्तों, आज आपको इस मंदिर के बारे में कई महत्वपूर्ण बातें बताते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली ऐसी लेटेस्ट और धार्मिक वीडियो आगे भी देखने को मिलती रहे। सिद्धि विनायक भगवान गणेश जी का सबसे लोकप्रिय रूप है, जिसमें उनकी सूंड दाईं ओर मुड़ी होती है। जानकारी के अनुसार गणेश की ऐसी प्रतिमा वाले मंदिर सिद्धपीठ कहलाते हैं और इसलिए इन्हें Siddhi vinayak mandir की संज्ञा दी जाती है। माना जाता है कि सिद्धि विनायक सच्चे मन से मांगी गई भक्तों की हर मुराद अवश्य पूरी करते हैं। मंदिर की रचना के बारे में बताया जाता है कि Siddhi vinayak mandir की मूल संरचना पहले काफ़ी छोटी थी। साथ ही मंदिर के प्रारंभिक संरचना सिर्फ ईंटों से बनी हुई थी, जिसका गुंबद आकार का शिखर भी था। बाद में इस मंदिर का पुनः निर्माण करवाया गया और अब यह मंदिर दोस्तों पाँच मंजिला है, जिसमें चौथी मंजिल पर एक भव्य लाइब्रेरी है और पांचवी मंजिल पर किचन है। गणपति बप्पा के Siddhi vinayak mandir का निर्माण 19 नवंबर साल 1801 को एक लक्ष्मण विशु पाटिल नाम के स्थानीय ठेकेदार द्वारा किया गया था। बहुत कम लोग इस बात को जानते हैं कि इस मंदिर के निर्माण में लगने वाली धनराशि एक कृषक महिला ने दी थी। कहा जाता है कि उस महिला की कोई संतान नहीं थी। उस महिला ने बप्पा के मंदिर के निर्माण के लिए मदद करने की इच्छा जताई थी। वह चाहती थी कि मंदिर में आकर भगवान के आशीर्वाद पाकर कोई महिला बांझ ना रहे, सबको संतान प्राप्ति हो। इस मंदिर की विशेषता दोस्तों यह भी है कि इस मंदिर के द्वार हर धर्म के लोगों के लिए खुले रहते हैं। यहाँ किसी तरह की कोई मनाही नहीं है। Siddhi vinayak mandir में मंगलवार को होने वाली आरती काफ़ी प्रसिद्ध है, जिसमें श्रद्धालुओं की दो किलोमीटर तक लंबी लाइन होती है।
Siddhi vinayak mandir में गणेश जी की मूर्ति काले पत्थर से बनाई गई है, जिसकी सूंड दाईं तरफ है। यहाँ भगवान गणेश अपनी दोनों पत्नी यानी रिद्धि और सिद्धि के साथ विराजमान हैं। ये प्रतिमाएं देखने में काफ़ी आकर्षक लगती हैं और मंदिर के दर्शन शुभ फलदायी माने जाते हैं। मुंबई शहर के Siddhi vinayak mandir की गिनती भारत के सबसे अमीर मंदिरों में की जाती है। जानकारी के अनुसार यह मंदिर हर साल 100 से 150 मिलियन धनराशि दान के रूप में प्राप्त करता है। इस मंदिर की देखरेख करने वाली संस्था मुंबई की सबसे अमीर ट्रस्ट है। सिद्धि विनायक को नव सच्चा गणपति या नवसाला गणपति के नाम से भी बुलाते हैं। दरअसल बप्पा को मराठी भाषा में इस नाम से पुकारा जाता है, जिसका अर्थ होता है कि जब भी कोई भक्त सिद्धि विनायक के सच्चे मन से दर्शन करता है और प्रार्थना करता है तो बप्पा उसकी मनोकामना अवश्य पूरी करते हैं। मंदिर के अंदर चांदी के बने चूहों की दो बड़ी मूर्तियां भी हैं और मान्यताओं के अनुसार जो भी श्रद्धालु उनके कानों में अपनी मनोकामनाएं बताते हैं, आपका संदेश भगवान तक पहुंचा देते हैं। इसलिए यह धार्मिक क्रिया करते हुए आपको बहुत से श्रद्धालु मंदिर में दिख जाएंगे। तो आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपको हमारी यह वीडियो और इसकी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करके इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और एक बार फिर से हम आपके लिए एक ऐसी धार्मिक वीडियो लेकर जल्द ही हाजिर होंगे।